नमस्का दोस्तों, आज मोदी जी अपने भासड में तुलसी दास जी द्वारा रचित एक चौपाई को कहते वे किसी की तारीफ करते हैं वे कहते हैं जूट ही लेना, जूट ही देना, जूट ही भोजन, जूट चबेना यानि कि कुछ लोग जूट का ही स्विकार करते हैं जूट ही दूसरों को देते हैं जूट का ही भोजन करते हैं और जूट से ही उनका खाना पीना चलता है अब मुझे ये नहीं समझ में आया कि ये तारीव थी किसकी जैसे कि इनकी सरकार में जी अस्टी जूट नोट बंदी जूट राम मंदिर जूट जज लोया मौत जूट दो करोड रोजगार जूट डॉलर 40 रुपए होंगे जूट टैक्स कम हो जाएगा जूट हर खाते में 15 लाग रुपए आएंगे जूट भसल के देड़ गुना दाम मिलेंगे जूट महिला सुरच्छा बहुत जादा बढ़ जाएगी जूट और अब सुप्रीम कोट भी छूट दोस्तो अब की बार छूटी सरकार मोदी जी की इस पात को कौन समर्थन करते हैं और ये मोदी जी किसके लिए कहते हैं ये किसकी तारीफ की जा रही है दोस्तों ये आप हमें बताएंगे कमेंट बॉक्स ने दोस्तों याद रहे है वही सक्तिसाली जग में जो नम्र भाव दिखलाता है फलवाला तर जब फलता है नीचे को जुपता जाता है दोस्तों वही इंसान इस दुनिया में सक्तिसाली माना जाता है जो बिनम्रता का परिचे देता है जो अहंकार नहीं करता है जैसे किसी पेड़ को ही देख लो जब उसमें फल लग जाते हैं तो वह पेड़ नीचे की तरफ छुपता चला जाता है वो कभी अहंकार नहीं करता ह मोदी जी अहनकार छोड़िये बिनम्रता अपनाईए क्योंकि हम सब देख रहे हैं जनता सब देख रही है याद रहे काम नहीं कारणा में बोलते हैं